डियर फ्रेंट्स मैं डोक्टर पाउन बासनीवल आपका स्वागत करता हूं वेलकम करता हूं फ्रेंट्स पिछले वीडियो में हमने देखा था कि प्रेंट्स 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 आज हम पढ़ने वाले हैं ग्लाइकोलाइस होता क्या है फ्रेंट्स देखना आप यहां पे इसका दूसरा नाम है सबसे पहले कि 210 पातव размereALKं कि इसको दूसरा नाम पी सिर्प पाथ्वे भी मुठें ऑके अम्प पातव याद रखना जिसका दूसरा नाम हमें। ग्लाइकोलाइसеня यहां पे ग्लाइकोलाइस को मैं फोर्याद कर वा-ग्लाइकोलाइसिस फ्रेंट्स के मतलब होता है गुलकोज। लाइसिस का मतलब होता है ब्रेकडाउन। तो कहने का मतलब यहां गुलकोज ब्रेकडाउन होने वाला है। तो उसको हम बोलते हैं गलाइकोलाइसीज। इसको बोलते हम Glycolysis नौ यह वोता कहा है मैंने कुछ पॉइंट्स बताने ही कोसिस कर रहा है गां कांगे छोता है मतलब होता कहा है साइटोसोल ओई एस सेल्स में होता है और कहा होता है साइटोसोल में होता है कौनसी कंडिशन में होता है friends बहुत को कहें घाल को डो अरभी condition अनला अनलों कंडिशन होता है उगे फिर उसके बाद में देहां दिजीए का इसमें समझे का इसको प्रिपेर कर रहा है कि सको गुलकोज को प्रिपेर्टी आप फेज आप इसको बोलते हैं क्या होता है फॉस्पोरयलेशन और फॉस्पेट ग्रुप ईएटीप उने वाला यहां पर इसको वोलते हैं प्रीपेर करने वाली क्टिशन जिसको दूसरी कन्डिशन हमारे सामने पे-अफ का मतलब देना कुछ दे रहा है या दे रहा है औक्सिडेशन और बिस्रेंगे रिफोस्पेट जो यहां बना था किसमें प्रिप्रिप्रेट्री फेस में जो बना था उसका ऑक्सिडेशन होने वाला है किसमें टू पाइरुवेट पाइरुवेट में ऑक्सिडेशन होगा मनलग पाइरुवेट बनने वाला है and formation of what ATP and NADH and plus H plus positive जिसको आप generally combinedly form में आप NADH2 लिखते हैं जनरल इसका correct वे यह तरीका है लिखने का ओके तो NADH2 बनता है जो जिसको अपन दुसरे तरीके से बोलते NADH plus H positive clear है now यदि हम इसी को यह तोनों phases समझेगा यह दोनों फेज़े टॉटाल टेन reactions होती है तेन reactions होती है यह है यह दोनों फेज़े मिलाड़ी कितने reactions होती है यदि इसकी ओवराल reaction बात करें ओवराल reaction की बात कर रहे हैं अपन ओवराल reaction का मतलब स्टार्टिंग में क्या होता है गलाइक पोलाइस से बनता क्या है जैसा कि हमने बात करी गुल्कोज यूज होता है एक molecule जिसमें दो ATP काम आएंगे साथ में दो NAD प्लस और दो इन और्गनिक फोस्पेड ओके तो क्या होता है फ्रेंज द्हान दीजिएगा यहां पे क्या होगा दो पाइरुवेट बनता है इससे चार ATP बनता है दो NADS प्लस दो एज प्वाजिटिव जिसको अपन कमाडली फॉर्म में NADS2 बोला था और साथ में दो वाटर मॉलेक्ल बनता है यह है फ्रेंड्स यह इसकी पाइरुवेट की ओवराल रियक्शन ओके इस तरह से हैं फ्रेंड्स आपने इसकी यह समरी देखी मैं शॉट में र हो बाहर निकलते हैं इसका सामरी इसका इसके बात में हम पढ़ने वाले क्या इसका कंप्लीट पाथ्वेक किस तरह से चलता है ओके नाव फ्रेंड्स कम टुद ग्लाइकॉलाइस पाथवे जिसको हम इंप पाथवे भी बोलते हैं यह ग्लाइकॉलाइस पाथवे जिससे हमारा स्टार्टिंग मैटीरियल बोला था जैसा कि हमने गुलकोज की बाती गुलकोज में एटीपी यूज होता है और उसकी अरियपन फोसफोराइलेशन पोसपेट का जुड़ना करलाता है यह हमारी पहले पुर्टे बंता है इमीडियेटलिटलि उसका आइसोमर बन जाता है किलlden का इसमर क्या होता है यह वहीं जेस स्ट्रक्चर को सिरफ इस людям होता है जिसको बोलते हैं, गुल्कोज-6-phosphate जैसे ही गुल्कोज-6-phosphate बनता है, जैसे ही गुल्कोज-6-phosphate बनता है, एक फॉस्पेट और जुढता है, ATP से ADP बनता है, जिसको बोलते हैं, आगेन यह वाली रीक्षण सब्सक्राइलेशन जैसे ही गुलको फ्रक्टोज 1-6-ी बसफिट बनता है उसका ब्रेकडाउन हो जाता है जिसको पन लाइस भी होते हैं दो मॉल्क्यूल में यहां पे 6 carbon थे, ओके, दो molecule में 3 carbon वाला यह molecule और 3 carbon वाला यह molecule, इस एक molecule तो दा dihydroxy acetone phosphate, जिसको आप DHAPB short में बोलते हैं, दूसरा है, गलिसरे aldehyde 3-phosphate, friends, दोनों के दोनों isomer है, एक दूसरे के लिए, इसलिए 5th reaction है, मतलब दोनों एक दूसरे में हो जाती है जैसे ही यह दोनों होते हैं फिर आगे रियक्शन होता है यहां पे दो इन और्गनिक फोस्पेड और नडी पॉसिटिव दो यहां पे क्यों क्योंकि एक मॉलेक्शन यह दोनों अब यहां से दो रिएक्शन स्टार्ट होगी सुरुवात वाली यह पूरी फेज पूरेग्शन कौन सी जैसा कि हमने थोड़े दीडिर पहले बात कही दी तो यहां पे 2NADS 2-2 बन गया है अगेन सी 2-2 हाइटरोजन बाहर निकल रहे इसका मतलब क्या हो गया बॉह अप्सेडेशन हो गया यह तो होगे ऑक सेडेशन एक्सण फिर फोसपेट उड़ा है इसलिए इसको बोलेंगे जैसे कि फोस्पेट ग्रूप यहां पे जुड़ रहा फोस्पेट हो गया वन त्री विस फोस्पोगल्सरेट हो गया जैसे हुआ यहां से उसका नाम याद रखने में बड़े आसानी होगी जिस रेट हो गया अब क्या हो गया यहां से दो फोस्पेट मोयटी है दो फोस्टैट मोसित दो एडिपी आया दो एडिपी में हो गया remember फ्रेंड एक फोस्टैट लेके यहांसे अट इन बन गया यहां भर कर स्ट्रेंट लेवल 주電azione घ्जेशन ऑकर जैसे ही फोपॉस्पोम फॉस्पव वाला फोसपेट Dip ऐटी पर आहरीशा डिप बनता था तो क्या वात आ है इमिटियेट एसमेराजीशन होता है थाद पोजीशन वाला फोस्पेट गरुपुसकी की होता है City इस जैसे ही होता है दो वाटर मॉलेक्यूल वाहंसे बाहार निकल जाता है वाटर मॉलेक्यूल निकलने की कंडिशन को वोते हैं डी आइड्रेशन पहुते हैं जैसे होता है उसका नाम बनता फोसपो इनोल पाइरुएट फोस्पोक इनोल पाइरुएट से फ्रेंट ध्यान दीजिएगा दो गुरुप जुड़े निकले सिर्व पैरुएट यहां से निकल गया तोग एटि की बनना तया है यह दो एटीप बन रहा अगें सबस्ट्रेट लेवल फोस्पोराइलेशन और एंट अप अप लाइकोलाइसे सामें क्या मिला पाइरुवेट मिल गया शुरुवात यहां से हुई थी बुलकोट से और दो पाइरुवेट मिल गया यह तू हो गया फ्रेंड से इसका पाथ काईनेज एंजयम होगा हमारह है ऑपोस्पोराइशन को kya करेगा एक्टिवेट करेंगास को सेटलाइस करेंगे पाल्यवेस काम कर्रा राए और इस मिलीड्वालिट थिए वालत फिम देड करेंगी हैं फिर होुए रीन पेल्पि घृप्पाट काम कर रहा है इसका मलब ही फोस्फो फ्रक्टो काईनेज समझ में आ रहा है फोस्पोरलेशन का मनलब इति-पी बात कर रहे हैं फ्रेड्स यहाँ पे ब्रेकडाउन हो रहा है फ्रक्टोज च्छे कारबन वाला एल्डोलेज काम करता है एल्डोलेज लाइसिस करता है जो दो में तोड़ रहा है डी एचेपी एंग ग्लिस्रेयलगेट फोस्पेट में सेहलारली फिल्ट पोजीशन पर द्यान दीजिएगा आईसोग रहा है आईसोम का मतलब सिंपल सी बात है यह सिक्स हवाला हमारे पास एंजाम आ गया फिर इसके बाद में हो रहा है ऑक्सीडेशन हो रहा है औक्सीडेशन का मतलब बहार निकल रहा है वी हाइड्रोजनेज इसको हम बोलते हैं यहां पर आगें एक एक टीप से काम हो रहा है तो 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 दैट इस काइने हैं पूरा नाम लिखेंगे फोस्फोग्लॉसरेट काइने जैंग हो गया फिर द्यान दीजिएगा isomerization हो रहा है मतलब just mutation type का हो रहा है तो हम उसको बोलेंगे mutage engine इस isomerization को करेगा फिर द्यान दीजिएगा water molecule निकल रहा इनोल बन रहा है formation of inol तो उसको बोलेंगा inolase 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 याद रखना है अपनको फिर इसमें द्यान दीजिएगा अगीन ATP बन रहा है इसलिए हम kinase नाम लिख दिया यह हो गया हमारा kinase तो फ्रेंड्स यह हो गया हमारे enzymes यहां द्यान देने वाली बात है reaction जितने भी मैंने लिखी है arrow से मैंने blue line लिखी है double sided दोनों साइड इकलिब्रियम में reaction हो रही है यह वाली equilibrium में reaction हो रही है यह वाली equilibrium में हो रही है again equilibrium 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 फ्रेंड्स फोर एक्संस ऐसी है मैंने red color में लिखा है one sided arrow है यह फैली reaction दाट इस इसका मतलब ध्यान दीजिएगा दूसरा again arrow ATP का हमारा है तीसरा अगें यह सिंगल arrow है जो ATP का हमारा अगें एरो सिंगल एरो ATP बन रहा है मतलब समझना फ्रेंड्स यहां पे जहां पे ATP यूज होता है यह ATP का formation हो रहा है वह one sided reaction है equilibrium वाली condition नहीं है यही की enzymes हमारे इस पूरे glycolysis के लिए की enzymes होते हैं कौन-कौन से बात कहूं में hexokinase हो गया दूसरा हो गया phosphofactokinase हो गया तीसरा हो गया kinase हो गया लास्ट पाइरुएट काइनेज अधीश पूर enzymes are key enzymes और regulating enzymes बाती सारी steps क्या है equilibrium condition की है ओके यह तो हो गया इसका नव अब बात करते हैं कितने एटीपी बने फ्रेंज द्यान दीजिएगा एक एटीप यहां जो रहा है दोसरा एकटीप यहां हो रहा है मतलब दो एटीप उसकी प्रिप्रेटरी पेज में काम आ रहे हैं फिर उसके बाद में यहां देखना दो एटीप हमारे पास यह बन रहे हैं इसको हम कौन सी Care Room अगए हैं और 222ृ तो νेट प्रॉफिट कितना हुआ दो 22 यह तो हो गई हमारे किसकी एमारैंबिक टीशन हो या पोचे बने फ्रेंडर्ड से लिए लगे इंच-ुड पर इलेक्ट्रोन ट्रांसपूर्ट सिस्टम में जाएगा एक NADH2 के बराबर कितना होते हैं एटीपी तीन एटीपी होते हैं तो टोटल कितने बनके छह एटीपी और दो एटीपी अभी हमारे नेट प्रोफिट था इस तरह से एरोबिक कंडिशन में आठ एटीपी ग्लाइकोलाइस से मिलते हैं यहां फ्रेंड् सब्राइस करके इसको फ्रक्टोज बन दो उसका फोस्पीट जोड़के 16 डाय फोस्पे वो उसको ब्रेंट डाउन कर दो फोस्प्लाइस कर दो है ड्ली हाइट्रोजीन करें तो क्या होगा ऐटीग से गिलसरेत बन जाएगा और उस पर दो फोस्पे जोड रहें पिर उसके के बाद में उसमें ATP से ATP निकल देगें, तो क्या होगा? Kinase बन गया, glycerate बन गया, एक phosphate बाहर निकल गया, फिर म्यूटेतन करतः क्या है, फिर उसका तो क्य कहीं है? वहको बन गया? फॉस्पो म्यूटे से क्वेस्टे जायएगा, क्यों हमारा product बन गया, पॉस्पो वाला. दो पाइरुवेट बन गे और एंजाइम उसके सबस्ट्रेट से रिलेक्टेड ही है इस तरह से फ्रेंट्स द्यान देने वाली बात है आपको साइध समझ में आ गया होगा फ्रेंट्स यहां पर आपने यह दि सब्सक्राइब नहीं किया तो चेनल को सब्सक्राइब करें इन् समझ में आया हो तो और कुछ कमेंट केजिएगा तो हमें बहुत अच्छा लगेगा थेंक्यू थेंक्यू वेरी मुच्छ